अल्राइट सो सीबियार के सिम्टैक फ्लाशर में हमें दो चीज़ें मिलती हैं पहला है इसका यह LED लाइट्स और दूसरा है इसका फ्लाशर तो जब आप लेते हो इसे सिम्टैक के वेबसाइट से तो आपको यह दोनों चीज़ें एक साथ मिलेंगी इसलिए प्राइस यह अलग अलग लेना पड़ता है फ्लाशर वाज LED तो यह LED का पैकेट है इसके अंदर यह SMS अच्छे से एकदम लोगों ने पैक किया हुआ है लाइट्स को तो पैकेजिंग तो मुझे बहुत अच्छी लगी इन लोगों की पैकेजिंग के अंदर अपने को यह वारंटी कार्ड मिल जाएगा वारंटी कार्ड के अलावा बस यह चार लाइट्स तो अब इन चार लाइट्स को निकाल कर देखते हैं तो इनको खोलना बहुत मुश्किल है फिर भी मैंने ब्लेड से इनको काट कर असे अलग किया है और अभी इनके अंदर से निकाल लूँगा पैकेजिंग काफी अच्छी किये इन लोगोंने सो यह बल्ब है इसके चारो साइड 360 डिगरी LED लगी हुई है और फ्रंट में भी और यह इसका बैक साइड है बैक साइड अगर आप देखोगे तो इसके जो दोनों मेटल पिन्स है यह थोड़ा उपर की तरफ है स्ट्रेट नहीं है स्ट्रेट से थोड़े ऊपर है दोनों तो इसको क्रॉस टाइप LED बोलते हैं लोग और CBR को क्रॉस टाइप LED लगती है यह लाइट CBR 150 और 250 दोनों में लगीगी लेकिन फ्लैशर दोनों का अलब होता है तो संबाल कर लेना 150 का फ्लैशर 250 में नहीं चलेगा 250 का 150 में नहीं चलेगा दोनों की प्राइसिंग सेम है तो ध्यान देना लेने के पहले तो अब इसको हम लोग खोलते हैं और इसके अंदर लाइट लगाते हैं तो यह है पूराना बल्ब फिलिप्स का यह स्टॉक आया था गाड़ी के साथ जैसे आप देख सकते हो उसके पर जंग वांग लग गया है तो यह भी निकाल देते हैं और एलीडी वाला लगाते हैं देख सकते हो आपकी क्रॉस टाइप है एकदम स्ट्रेट नहीं है दोनों थोड़ा एक अंगल में ऐसे उपर है तो यह वह बल्ब है इसको भी लगाते है लगाने का सिंपल तरीका है स्लॉट में अच्छे से डालके पुश करके रोटेट कर देना है क्लॉकवाइस और यह फिट हो गया अच्छे से गदम कोई टेंशन नहीं सो यह सामने से चारो लाइट्स चेंज कर दिये इनके अभी सामने के दो लाइट्स और पीछे के दो लाइट्स चेंज कर दिये गाड़ी चालू करते हैं और लाइट्स चालू करके देखते हैं याद रहे अभी अपनने फ्लैशर लगाया नहीं है इसके अंदर बिना फ्लैशर के यह लाइट्स चालू रहेंगी बिना फ्लैशर के अब देख सकते हो लाइट्स कॉंस्टेंट्ली चालू है इसको फिक्स करने के लिए अब फ्लैशर लगाना है सिंपल लाइट्स काफी स्ट्रॉंग है दिन में भी इतना ब्राइट जल रहे है तो फ्लैशर लगाने के लिए हम लोगों को CBR का टैंक खुलना पड़ेगा टैंक और दोनों सीट्स दोनों सीट्स कोलने के लिए यहां पर चार स्कुरूज होते हैं तो आपकी डायरेट निकल जाएगी चाबी से बड़ दूसरी वाली को खुलने के लिए आपको स्कुरूज से खुलना पड़ेगा तो से खुलने के बाद आपको यह टैंक के चार्ट स्कूरूस खुल लें जो यहां पर लगे होते हैं तो टैंक ऊपर आ जाएगा टैंक को ऊपर करके जस्ट एक स्कूरूड्राइवर से आप ऊपर रखें लॉक करके रखिए ताकि वह नीचे ना है वापस और उस टाइम पर यहां पर दिखा ही देगा सारी एलेक्ट्रिकल वायर्स यहीं से होके जाती हैं सीबीर की और यह जो वाइट आपको दिख रहा है यह वाइट पार्ट एक्चुली फ्लैशर है पुराना वाला जो स्टॉक गाड़ी के साथ आता है ब्लिंकर बोलते हैं इसको या फ्लैशर त इसको निकाल देना है ऐसा दिखता ही है अब वो फ्लैशर के जगे पर यह दो वायर्स को यहां पर लगाना है यह बस शॉट कर देगी उसको अगर यह घूम जाता है तो यह आपको फिर से बनाना पड़ेगा वायर को कट करके एक छोटे से इसके बिना फ्लैशर काम नहीं क अब इसको लगाने के बाद आप जिप्टाइ कर सकते हो कहीं पर ताकि यह निकले ना कभी आपस आते है गाड़ी के पास यह जो फॉस्त प्लाग यह ब्लिंकर का है ब्लिंकर यह फ्लैशर बोल सकते हैं आप इसको शिक्स पिन का है टोटल और इस गाड़ी का यह अच्छ है कि शारे कनेक्टर जबलब दिखते हैं तो आप गलत चीज को गलत कनेक्टर में नी लगा सकते हैं तो फ्रैशर का एक side इसके अंदर जाएगा और फ्रैशर का जो दूसरा side है वो वापस wiring के अंदर जाएगा और यह जो आप देख सकते हो ऐसा यहां से फिर इसके अंदर आ रहा है और यह बटन है बटन हम लोग जस टेस्ट कर लेते हैं चाल वर के सो काम कर रहा है अच्छे से आगे से बहुत अच्छी दिख रही है अभी गाड़ी और इंडिकेटर के लिए आपको कुछ नहीं करना है जिस्ट नॉर्मल इंडिकेटर आप दोगे तो वह भूल जाएगा और इंडिकेटर मोड में आ जाएगा और जैसे ही वापस आप इंडिकेटर बंद करोगे यह वापस फ्लैशर मोड में आ जाएगा सो अभी हम लोग सोच रहे है कि कहां पर लगाएंगे इसको विकाज सीबियर के हैंडिल बार में ज्यादा जगा नहीं है एक्स्ट्रा चीज़े लगाने का तो फ्लैशर को हम लोग ने ऐसे छुपा दिया है अंदर की तरब फ्लैशर के नीचे रबर का शील्ड भी है तो टेंशन नहीं रहेगा ओवरीट होने का तो फ्लैशर को लगा लिया है और ऐसे राउट करके हम लोगों ने इसे इगनेशन स्विच के ऊपर वाले पार्ट में लगा दिया है तो उपर का जो हाफ था उसको निकाल दिया है और स्विच का हाफ जो था उसको उसके साथ लगा दिया है सो कनेक्ट भी अच्छे से हो गया कोई टेंशन नहीं है अच्छे से काम भी कर रहे है पैटर्न भी चेंज हो रहे है अच्छे से तो हो गया है आपको सारे पार्ट्स वापस लगा देने हैं बस और कुछ नहीं यह रात को ऐसा दिख रहा है लाइट बहुत ब्राइट है तो पैसा वसूल चीज है पैटर्न चेंज करते हैं एक नंबर लोक्स अगर आपको हमारा कॉंटेंट पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए अगर आपको